तो फ्रेंड्स, हम लोग जो है, हम लोग जो है जो मौर्य साम्राज्य के बाद जो मौर्योत्तर जो काल है, तो उसमें जो हम, उसकी जो हम लोग स्टडी कर रहे हैं और उसका जो हम लोग अच्छे से रिवीजन करते आ चुके हैं। कहाँ पर? तो हम लोग जो है पहलव वंश तक, यानी इसी को हम पार्थियन वंश भी कहते हैं, तो इसे हम लोग देखेंगे। पार्थियन या पहलव वंश, ये पहलव वंश क्या है इसको हम लोग देख लेंगे। तो जो पहलव वंश के जो संस्थापक रहे हैं वो मिथ्रिडेटस रहे हैं, ठीक है। फिर राजधानी कहाँ रही है? तो तक्षशिला रही है। इसके मूल निवास कहाँ के हैं? तो पर्सिया, ठीक है। आप इसे सर्च करेंगे कि पर्सिया कहाँ है, कमेंट में बताएंगे कि पर्सिया कहाँ स्थित है, ठीक है। तो हम लोग, आपको पता है हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, हम लोग विदेशी राजवंश पढ़ रहे हैं। आप अगर लेक्चर को देख रहे होंगे ना तो आप डायरेक्टली आज नहीं आएंगे, आप लोग सीधे प्लेलिस्ट आएंगे क्योंकि बहुत समय नहीं लगेगा आपको। तो हम लोग विदेशी राजवंश में पढ़ रहे हैं और विदेशी राजवंश में हम लोग इस समय पहलव वंश के बारे में पढ़ रहे हैं और इसी के बाद हम लोग अंतिम जो है कनिष्क के बारे में पढ़ेंगे और कनिष्क के ख़त्म होते ही हम लोग कहाँ पहुँचेंगे? तो हम लोग आ जाएंगे गुप्त वंश पर, ठीक है। तो पहला वंश में हम लोग क्या क्या देखना है, तो हम लोगों ने देखा इसके संस्थापक जो है मिथ्रिडेटस रहे हैं। इसकी जो है राजधानी कहाँ रही है पहलवों की? तो तक्षशिला रही है। इसका मूल निवास तो पर्सिया है। भारत में इस वंश का सबसे प्रसिद्ध जो शासक है वो गोंडोफर्निस हुआ। इसके विषय में तख्ते वाही अभिलेख जो पेशावर से प्राप्त है वहाँ से जानकारी मिलती है। यानी जो गोंडोफर्निस है ये क्यों कौन है? तो ये जो है पहलव वंश का एक प्रसिद्ध शासक है, ठीक है, एक नहीं मतलब सबसे प्रसिद्ध शासक है। और इसके बारे में हमें जानकारी तख्ते वाही से, तख्ते वाही अभिलेख से प्राप्त होती है, ठीक है। ये कहाँ से प्राप्त है? तो ये पेशावर से मिलती है, पेशावर में मिला है जो अभिलेख है। गोंडोफर्निस के समय ही ईसा की प्रथम सदी में सेंट थॉमस नामक पादरी पहली बार ईसाई धर्म को लेकर भारत आया। यानी भारत में प्रथम बार ईसाई का आगमन कब होता है? तो आप इसे याद रखेंगे कि पहलवों के समय में होता है। पहलव जो है तो पहलवों के समय में ईसाई का प्रथम प्रवेश होता है। और इस समय जो है ईसाई के जो, जो है जो पादरी हैं, यानी एक तरह से आप वन एडी कह सकते हैं, तो ईसाई के जो पादरी हैं, ठीक है, इस सदी में जो सेंट थॉमस नाम के जो पादरी हैं वो भारत आए। सेंट थॉमस की हत्या भी हो गई यहीं पर। तो कहाँ पर हत-, जो हत्या हुई? जब ये दक्षिण भारत में अपनी यात्रा कर रहे थे तो इन्हीं यात्रा के दौरान जो है इनकी हत्या कर दी गई थी। किसकी? सेंट थॉमस की, जो एक पादरी थे, ठीक है। पादरी आप लोग समझते हैं ना। तो इन्हीं के बाद जो है पहलुओं के बाद फिर एक जो मुख्य वंश है कुषाण वंश आता है। तो कुषाणों के बारे में आपको पता है ना कि मेंस में और प्रीलिम्स दोनों में बहुत इंपॉर्टेंस है इसका। कुषाण वंश से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं।
तो कुषाण वंश के बारे में हम लोग देख लेंगे। तो इसका जो है कुषाण वंश का जो मूल निवास स्थान है तो कहाँ पर है, तो वो चीन के, चीन में है, ठीक है। यानी मिडिल जो हम लोग एशिया है, यानी जो इसे हम लोग मध्य एशिया कहते हैं, तो इसका मूल निवास कहाँ है, तो चीन है। तो इसकी जाति कौन है कुषाणों वंश, कुषाणों की, तो जाति जो है ये यू ची नामक जाति है जो चाइना में पाई जाती है, ठीक है ना। संस्थापक कौन था, तो कुजुल कड़ीफिसेस। इसकी राजधानी कहाँ रही थी, इसकी राजधानी जो है पुरुषपुर थी या पेशावर आप कह सकते हैं, जो कहाँ है, पाकिस्तान में है, ठीक है। और उसके बाद में क्या होता है कि इसकी राजधानी एक और होती है जिसका नाम मथुरा है, जिसे कनिष्क ने जो है बनाया था कुछ समय बाद, ठीक है। यानी कुषाणों की राजधानी कहाँ थी, तो भारत में नहीं थी स्टार्ट में, कहाँ थी वो, आज के जो आधुनिक जो पाकिस्तान जो बना है ना, तो पाकिस्तान में जो पेशावर जगह है तो वहाँ पर थी इसकी, ठीक है। भारत में कुषाण वंश का, भारत में कुषाण वंश का वास्तविक संस्थापक कड़ीफिसेस को माना जाता है। इसके सिक्कों पर शिव, नंदी एवं त्रिशूल की अंकन मिलता है, जो इसे शैव धर्म का अनुयायी बताता है। जो कड़ीफिसेस था वो किसका अनुयायी था, शैव धर्म का, ठीक है। ये था क्या, तो ये था, ये था चाइनीज, लेकिन इसका जो धर्म जो था ना वो शैव जो है शैव धर्म से बिलोंग करता था, क्योंकि जो कुछ जो प्रूफ मिले हैं ना, तो उस प्रूफ से यह पता चलता है कि यह जो है कहीं ना कहीं शैव धर्म से जुड़ा था। इसके सिक्कों पर खरोष्ठी एवं ग्रीक दोनों लिपियों का प्रयोग हुआ है, ठीक है। यानी जो, जो कड़ीफिसेस था, जो कुषाण वंश का जो संस्थापक रहा, इसके सिक्के पर दो लिपियों की जानकारी मिलती है, ठीक है ना, दो लिपि में कुछ लिखा गया है। इसके बाद जो है कड़ीफिसेस के बाद जो हम लोग कनिष्क को पढ़ना है, तो कनिष्क भी क्या है, इसी कुषाण वंश का है। तो हम लोग कनिष्क के बारे में देखेंगे, क्योंकि कनिष्क से जो है क्वेश्चन भी हम लोग को अक्सर देखने को मिलता है। यह कुशल वंश, ठीक है, कुशल नहीं होगा, ये कुषाण वंश होगा। ये कुषाण वंश का प्रतापी एवं महान शासक था। इसने पेशावर के साथ साथ मथुरा को भी अपनी दूसरी राजधानी मैंने, मैंने, मैंने बताया ना आपको कि जो है कुषाणों की राजधानी कहाँ थी, तो पेशावर थी। जो कहाँ था, पुरुषपुर भी उसको, उसको जो है पहले इसका नाम हुआ करता था, और जो आधुनिक पाकिस्तान में हुआ पेशावर है, ठीक है। तो इसने क्या किया कि पेशावर से हटाकर इसने अपनी जो है जो राजधानी कहाँ लेकर आया, तो मथुरा में लेकर आया। इसके जो है राज्य रोह की जो तिथि है अठहत्तर एडी, ठीक है, तो जो 78 एडी को शक संवत का प्रारंभ हुआ, यानी शक संवत का जो प्रारंभ 70 जो है 8 एडी प्रारंभ हुआ, ठीक है। इसने कश्मीर में कनिष्कपुरम नामक नगर बसाया, यानी आपके एग्जाम में पूछिए कि कनिष्कपुरम नामक जो है शहर किसने बसाया है, तो कुषाणों ने बसाया है, और कुषाणों में किसने, तो कनिष्क ने।
तथा पेशावर में बौद्ध जो है बौद्ध स्तूप, जो पेशावर जो पाकिस्तान में है, वहाँ पर बौद्ध स्तूप जो है बौद्ध स्तूप तथा एक टावर का निर्माण कराया, ठीक है। इसने पाटलिपुत्र पर आक्रमण कर बुद्ध की भिक्षा पात्र अश्वघोष एवं कुक्कुट प्राप्त किया, ठीक है। कुक्कुट मतलब समझ रहे हैं, इसमें जिसमें लोग क्या करते हैं, जैसे कि पहले जो भिक्षु होते थे ना, एक ऐसा बर्तन होता था, अब वो बर्तन किस चीज़ का बना, बना था नहीं पता, उस बर्तन में लोग जो है भिक्षा मांगते थे और उसी में जो है अपना सारा जीवन बिताते थे, उसी में खाना वाना खाकर जो भी है, उनके पास एक ही एकमात्र बर्तन हुआ करता था, ठीक है। तो वही कुक्कुट था, तो इसने क्या किया कि जब ये पाटलिपुत्र पर आक्रमण किया कनिष्क ने, तो उनको जो है अपने पास लेकर आ गया, ठीक है, यानी उसको चुरा लिया एक तरह से आप कहेंगे। इसी के समय चौथी जो है बौद्ध संगति का आयोजन कश्मीर के कुंडलवन में हुआ, जहां बौद्ध धर्म हीनयान एवं महायान में विभाजित हो गया, ठीक है। तो इसी के समय क्या होता है कि इसने क्या कराया, कनिष्क के समय ही बौद्ध धर्म की चतुर्थ संगति होती है, ठीक है। तो चतुर्थ संगति में ही वहाँ पर कुछ वाद विवाद होते हैं और इसी वाद विवाद में क्या होता है कि जो बौद्ध धर्म है वह दो जो है, दो क्या कहते हैं, दो धर्मों में बढ़ जाता है, जिसका नाम हीनयान एवं महायान था, ठीक है। मैंने आपको बौद्ध धर्म में इसको बहुत डिटेल से बताया है, लेकिन मैं आपको यहाँ से बता दूँ कि हीनयान क्या होता है और महायान क्या होता है। <clears throat> तो हीनयान वो वे चीज़ है ना कि जैसे कि जो मूल है, जिसे आप Foundation कहेंगे, जिसे आप NCERT कहते हैं ना, वैसे ये क्या है हीनयान, ये लोग Foundation को मानते हैं। ये मानते हैं कि जो गौतम बुद्ध रहे हैं वो एक इंसान के, इंसान के रूप में जन्म लिए हैं, और गौतम बुद्ध क्या है तो वो एक इंसान है। ये लोग मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करते थे, और ये लोग क्या मानते हैं, ये लोग मानते हैं कि भगवान थे। गौतम बुद्ध कौन थे, तो भगवान थे, ठीक है। और ये लोग मूर्तियों के माध्यम से जो है अब क्या करते हैं, अपनी आराधना करते हैं, यानी गौतम बुद्ध की अपनी मूर्ति बनाते हैं और उसकी आराधना करते हैं। और गौतम बुद्ध की मूर्ति जो है एक विशाल मूर्ति बनाते हैं, ऐसे मोटे मोटे आपने देखा होगा ना, ऐसे कि जिसका मुंह फैला होगा ना, ठीक है। गौतम बुद्ध की आपने कई सारी मूर्तियाँ देखी होगी। जब मैं मूर्ति कला बताऊँगा तो मैं वहाँ पर आपको अच्छे से समझाऊंगा, लेकिन मैं बता दूँ कि जो अपने ही तरह से चाइनीज जैसे होते हैं ना, ऐसे थोड़ा चौड़ा चौड़ा मुंह होता है, तो उसी चौड़ा चौड़े मुंह की आकृति का जो है गौतम बुद्ध को इन लोगों ने बनाया है। और यही क्या है, महायान धर्म है। और महायान धर्म जो है एक तरह से जो है जो मतलब एक बलशाली के रूप में जो उभर कर आया। और हीनयान लोग कौन है, तो ये जो बेचारे जो मतलब एक मतलब आप जो है ओरिजिनल आपको मानना है तो आप हीनयान को मान सकते हैं, लेकिन महायान क्या हुआ, इसे निकल कर आया, ठीक है, इसका जो निकला हुआ पार्ट है। और लेकिन इसका भी प्रभाव है कि आज हीनयान आपको देखने को कम मिलेगा, महायान ही मिलेगा, क्योंकि लोग क्या करते हैं, क्योंकि जो है महायान मतलब मूर्ति हो गया, स्तूप हो गया, स्तूप के माध्यम से पूजा। जब गौतम बुद्ध जब उनकी जब यात्रा समाप्त हुई जीवन की, उसके बाद जो है जिसके जिसके विरुद्ध वो ज़िंदगी भर लड़ाई किए तो वही कार्य उनके पीछे शुरू हो गया। और लोग सोचते हैं कि उनकी भक्ति करेंगे तो हमें समझ रहे हैं? तो ये ही जो है हीनयान और महायान थी। तो हीनयान क्या है? तो हीनयान जो है मूल है, जो स्टार्टिंग रही है, ठीक है। ये लोग मूल मानते हैं, यानी जो मानते हैं कि जो है गौतम बुद्ध एक पुरुष हुआ करते थे, एक पुरुष थे, लेकिन ये लोग इसे नहीं मानते, भगवान मानते हैं। और ये लोग क्या करते हैं, मूर्ति विरोधी हैं और ये लोग मूर्ति पूजक हैं। इतना समझ लीजिए। और, और आपको अगर डिटेल में समझना है तो आप जाइए और बौद्ध धर्म के जो इसी चैनल पर आपको लेक्चर में बौद्ध धर्म आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से इसको देख सकते हैं और वहाँ से आप रिवीजन करिएगा, ठीक है ना। अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है, कनिष्क के दरबार जो है, दरबार में जो है ना, एक प्रमुख विद्वान हुआ करते थे, ठीक है। तो जो वसुमित्र आपने नाम सुना है, और जो चरक नाम सुना है आपने, नागार्जुन सुना है और अश्वघोष सुना है, तो वो कौन थे? तो ये जो चारों जो विद्वान लोग हैं वो कनिष्क के दरबार में रहते थे, ठीक है। कनिष्क ने, अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें, कस, जो कनिष्क ने चीन से रोम जाने वाले जो सिल्क मार्ग, जिसे हम लोग रेशम मार्ग कहते हैं, आपको जो ये NCERT में पढ़ने को मिलेगा। मैं आपको, अगर आप डेली क्लास करते हैं NCERT की तो मॉर्निंग आप देखिएगा, मैंने सिल्क रोड को वहाँ पर बहुत अच्छे से समझाया है, ठीक है। तो जो सिल्क मार्ग है, सिल्क मार्ग पर अधिकार कर लिया किसने? कनिष्क ने। इसी के समय अब देखिए सिल्क रोड का क्या महत्व रहा था, ये जो है प्रमुख व्यापारिक केंद्र हुआ करता था, ठीक है। यानी इसी जो है सिल्क मार्ग से ही व्यापार होता था। इसी के समय जो है गांधार एवं मथुरा मूर्तिकला का विकास हुआ। इन सारी चीज़ों को पढ़ेंगे हम लोग जब art and culture पढ़ेंगे तो अच्छे से डिटेल में पिक्चर के साथ। कनिष्क बौद्ध धर्म के महायान शाखा को मानने वाला व्यक्ति था। तो कनिष्क किसको मानता था? महायान शाखा को। भारत में कुषाण की देन क्या है? तो जो है पजामा एवं कुर्ता का जो प्रचलन हुआ कुषाणों की देन है। जो टोटी वाले आज हम लोग बर्तन यूज़ करते हैं ना, इसे टोटी का जो हम लोग आज जो टोटी जो है, टोटी का जो यूज़ करते हैं, तो ये टोटी की जो शुरुआत है पहली बार किसने किया? कुषाणों ने की। लॉन्ग जो बूट हम लोग पहनते हैं तो वो किसकी शुरुआत है? तो कुषाणों की है। जो लॉन्ग हम लोग कोट का जो प्रयोग करते हैं ना, जो लंबी लंबी जो कोटें होती थी, उसका प्रयोग किसने, कौन लाया पहली बार? तो कुषाणों ने लेकर आए लोग, ठीक है। कुछ फैक्ट है, घोड़े के जरीब एवं जीना का प्रचलन, ठीक है। कुषाणों ने सबसे अधिक तांबे तथा सबसे अधिक शुद्ध स्वर्ण सिक्के जारी किए, ये भी आप याद रखेंगे। मौर्य यानी मौर्योत्तर काल में भारत में आर्थिक समृद्धि का काल था। इस समय इस कारण से इस काल को प्राचीन भारत का आर्थिक दृष्टि से स्वर्णिम काल भी कहते हैं। यानी जो मौर्योत्तर काल था ना, आप उसे ऐसा वैसा नहीं समझेंगे। मौर्योत्तर काल जो था वह भारतीय जो इतिहास का क्या है कि एक जो है आर्थिक दृष्टि से स्वर्णिम काल था, ठीक है ना। यानी आर्थिक विकास यहाँ पर बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। कौन सा? मौर्योत्तर काल में। मौर्योत्तर काल में भारत का व्यापार मुख्यतः रोम के साथ होता था, ठीक है। तो इतनी जो है कुछ इंपॉर्टेंट बातें रही हैं, कुछ आगे भी है, इसको भी देख लेते हैं। भारत से मसाले, सूती वस्त्र तथा लकड़ी एवं हाथी दांत की बनी वस्तुओं का निर्यात तथा स्वर्ण का आयात किया जाता था। अब देखिए क्या है ना कि उस समय भारत के लोग क्या कर रहे हैं, रोम से व्यापार करें, और सबसे अधिक व्यापार कहाँ से हो रहा है, रोम से। तो रोम वाला क्या कर रहा है कि भारत से जो है मसाले खरीद रहा है, गरम मसाले जो आप कहते हैं ना, जो खड़े कुछ मसाले हैं और भी कुछ मसालों का जो है बहुत सारे जो भारतीय मसालों का डिमांड बना रहता है कि भारत में बहुत उत्कृष्ट जो है, जो है तरह का मसाला आपको देखने को मिलेगा। तो जो रोम के लोग थे ना, वो लोग क्या क्या थे कि मसालों के बहुत शौकीन थे और मसाले पसंद करते थे, और जो है कुछ इमारती लकड़ियाँ थीं, कुछ सूती वस्त्र थे और कुछ हाथी दांत की जो बनी वस्तुएं थीं, ठीक है। ये कौन निर्यात, निर्यात कौन करता था, भारत के लोग। खरीदते कौन थे, रोम के लोग। इसके बाद क्या हुआ कि ये लोग भारत जो है क्या डिमांड कर रहे थे, ये जब अपना मसाला बेचते थे जब रोम को, तो रोम से डिमांड करते थे कि आप हमें स्वर्ण दीजिए, ठीक है ना। मतलब किसमें व्यापार करते हैं, सोना में, यानी इनको सोना चाहिए और रोम को क्या चाहिए, मसाला चाहिए। तो इसी में क्या करता है, एक प्लिनी नाम का जो है एक जो यात्री है, ठीक है, इसी अपनी किताब में लिखता है, प्लिनी अपनी पुस्तक नेचुरल हिस्टोरिका में लिखता है कि भारतवासी सोने को इतना ज़्यादा पसंद करते हैं कि रोम जो है और रोम में इतना ज़्यादा गोल्ड के डिमांड कर रहे हैं कि ऐसा लगता है कि सारे रोम का सोना भारत वाले उठा ले जाएंगे। यानी भारतीय लोग क्या थे, पहले से ही बहुत जो है सोने के शौकीन थे और भारत और जो है रोम से डिमांड करते थे कि मुझे जो है सोना ही चाहिए, यानी आप उसको जो पेमेंट करना है पैसे में तो किस में करते थे, सोना में। तो उसी समय प्लिनी अपनी बुक में लिखता है, तो प्लिनी, प्लिनी की बुक कौन सी है, तो नेचुरल हिस्टोरिका, ठीक है। तो आप इन सब चीज़ों को देखेंगे, ठीक है ना। आगे देख लेते हैं थोड़ा हम लोग, ये कनिष्क से रिलेटेड नहीं है, मौर्योत्तर काल से है, ठीक है ना। तो मौर्योत्तर काल के जो हम लोग प्रमुख बंदरगाह देख लेंगे, तो कौन सा रहा है, तो मौर्योत्तर काल में आप देख लेंगे, एक जो है ये देवल नाम का है, जो कहाँ पर है, सिंध में है। आपने भड़ोच में कई बार देखा है, तो भड़ोच क्या है, भड़ोच कहाँ पर है, तो गुजरात में है, ठीक है। इस बंदरगाह पर अरब एवं मिस्र से सुदूर जो से देखिए क्या होता था, इस बंदरगाह पर जो भड़ोच है इस पर क्या होता था कि जो अरब एवं मिस्र से सुंदर कन्याओं का एवं घोड़ों का आयात होता था, ठीक है। अब मतलब सोच रहे हैं इसका मतलब कि यहाँ पर वैश्यावृत्ति भी हो रही होगी, इससे कुछ ये प्रूफ मिलता है। तो ऐसे क्वेश्चन में आपको ये देखने को मिल जाएंगे, तो आप इसे लगाएंगे कि जो है, ठीक है। तो ये भड़ोच कहाँ पर है, तो गुजरात में है, क्या है, बंदरगाह है, ठीक है ना। ये सोपारा है जो महाराष्ट्र में है, यहाँ ये क्या है, सोपारा है, ठीक है। और हम लोग देखेंगे केरल में देखेंगे तो मुजारिस है, ठीक है, ये क्या है, मुजारिस। और हम लोग यहाँ से यहाँ पर देख लें तमिलनाडु में, ठीक है, तो क्या है, अरिकामेडु है, यहाँ से क्या मिला है, यहाँ से जो है रोमन बस्ती एवं सिक्के मिले हैं, यानी जो यहाँ से कुछ क्या मिले हैं, रोमन जो वस्त्र मिले हैं और कुछ सिक्के मिले हैं। आगे देख लेंगे हम लोग आंध्र प्रदेश से क्या मिला है, तो मसूली जो पट्टनम है, मसूलीपट्टनम की कहानी हम लोग को बहुत देखना है, क्योंकि जब आगे जब पुर्तगाल आएंगे ना, जब भारत पर आक्रमण करेंगे, जो इस रास्ते से आते हैं, ये क्या करते हैं, पूरे मसूलीपट्टनम के लिए बहुत सारी लड़ाइयाँ हुई हैं। तो ये चीज़ें जो है कौन है, तो ये जो है भारत की जो है मौर्योत्तर के क्या है, तो प्रमुख बंदरगाह हैं। तो इसे आप लोग देख लेंगे, इसका pdf आपको कहाँ मिलेगा, तो टेलीग्राम पर मिल जाएगा, जो इसी चैनल के आपके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आप सर्च करेंगे Uppcs हिंदी, हिंदी को आप हिंदी में सर्च करेंगे, इंग्लिश वाले हिंदी में नहीं, तो आपको मिल जाएगा। तो आप वहाँ से जो है pdf ले सकते हैं। बाकी NCERT क्लास आपको मॉर्निंग डेली मिलती रहेगी सात बजे, और जो है आप NCERT क्लास करते रहिए। फिलहाल में history का चल रहा है, फिर धीरे धीरे आपको पॉलिटी का मिलेगा। फिर ऐसे जो है हम आपके साथ जो है लाइफ टाइम चाहते हैं कि बने रहें, जुड़े रहें, और आपको जो है कुछ भी समस्या हो तो एक फ्रेंड की तरह आप बता सकते हैं, कुछ डाउट हो तो पूछ सकते हैं। मैं आपको जो है किसी भी तरह आपका डाउट क्लियर करके दूंगा, ठीक है। एक डाउट सेशन बना देंगे, जो आप भी कुछ, कुछ भी जो है डाउट पूछेंगे तो मैं आप उस टॉपिक को समझा दिया करूँगा, ठीक है ना। तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो बेहतर तरीके से करिए, क्योंकि धीरे धीरे कॉम्पिटेटिव एग्जाम जो है बहुत ही ज़्यादा टफ होते जा रहे हैं। इसकी जो है आने वाले में जो है अगर आपको बेसिक क्लियर नहीं होगा तो बहुत सारी समस्या देखने को मिलेगा, ठीक है। बाकी अगर आप इसके अलावा अगर CDS की तैयारी करते हो तो आप NCERT क्लास ज़रूर ज्वाइन करिए, और जो है उसमें CDS में जो जीके पूछता है ना, तो जीके क्लास के लिए जो है हमारी जो ये क्लास है सफिशियंट है, आप वहाँ से इसको देख लेंगे तो बहुत आपको समस्या नहीं होगी। और अगर आप कहीं और से बैच लिए हुए हैं, कहीं से रिवीजन पढ़ रहे हैं, तो आप यहाँ से क्या करिए, रिवीजन कर लीजिए, क्योंकि मैं बहुत शॉर्ट टाइम में आपको बहुत अच्छी चीज़ें और एक तरह से अपने आप में कंप्लीट चीज़ें आपको प्रोवाइड करा देता हूँ। तो आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज क्लास में इतना ही। थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।